आज मैं आप सब के लिए बहुत ही इजी और मज़िदार बनने वाली पनीर की सबजी की रेसिपी लेकर आई हूँ ये सबजी बहुत ही जल्दी बन जाती है और खाने में ये उतनी ही टेस्टी होती है मज़िदार पनीर की सबजी बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में दो टेबल स्पून हम ओईल डालेंगे गैस का फ्लेब मैंने यहाँ पे लो रखा है ओईल एड करने के बाद हम इसमें एक टीजी स्पून जीरा डालेंगे फिर हम यहाँ पे तीन हरी मिर्श डालेंगे बारी कटी वी दो तेश पत्ता और साथ ही मैं यहाँ पे चार लॉंग डाल रही हूँ उसके बाद मैं यहाँ पे चार से पांच काली मिर्श एड कर रही हूँ उसके वाद हम इस सारी चीजों को अच्छे से mix कर लेंगे आप इस सारी चीजों को low flame पे पकाना फिर मैं यहाँ पे दो medium size के कटे हुए प्याज add कर रही हूँ मैं प्याज को सारी चीजों के साथ अच्छे से mix कर लोंगी और इसे एक लीट से cover करके कुछ देर के लिए पका लोंगी तो हम इसे 2-3 मिनट के लिए पका लेते हैं गैस का flame हम यहाँ पे low ही रखेंगे तो यहाँ पे 2-3 मिनट हो गया है आप देख सकते हैं प्याज सारी चीजों के साथ mix हो गया है और इसका हलका सा color भी change हो गया है तो अब हम यहाँ पे एक बड़ा टमाटर एड़ करेंगे तो टमाटर को मैंने बारी cut कर लिया था मैंने यहाँ पे 2 प्याज और एक टमाटर लिया था अब हम टमाटर को सारी चीजों के साथ अच्छे से mix कर लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे एक एक करके मसाले एड़ करेंगे तो सबसे पहले हम एड़ करेंगे एक टी स्पून जीरा पाउडर उसके साथ ही यहाँ पे एड़ करेंगे एक टी स्पून धनिया पाउडर फिर हम डालेंगे यहाँ पर हल्दी तो हम यहाँ पर half teaspoon हल्दी एड़ कर रहे हैं फिर इसमें जायगा गरम masala एक teaspoon कस्मेरी मिर्च पौदर half teaspoon और नमक जायगा यहाँ पर taste के कॉदिग सारे मसाले हमने add कर लिए हैं अब इसे हम एक बार अच्छे से mix कर लेंगे और mix करते हुए थोड़ी देर पका लेंगे जब यह अच्छे से mix हो जाए तो फिर हम क्या करेंगे एक लीड लेंगे और लीड से cover करके इसे 4-5 मिनट के लिए पका लेंगे इसे आप तब तक पकाए जिब तक कि इसके उपर से आपको तेल ना दिखने लग जा तो आप देख सकते हो हमें चारू तरब से तेल दिख रहा है और मसाले प्यास टमाटर के साथ अच्छे से पक चुके हैं तो हम एक spatula की help से इसे अच्छे से mix कर लेंगे आप सारे process को low flame पे करना सारे चीज़ों को mix करने के बाद हम इसमें half cup पानी एड़ करेंगे तो मैं यह थोड़ी देर के बाद हम इसे चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हो प्यास टमाटर के उपर तेल पूरी तरह से अच्छे से दिखने लग गया है इसका मतलब यह है कि हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं हमें कि स्पैचुला लेंगे और उसकी help से सारे मसालों को इस त मसालों कैरे का टेक्षर चाहिए तो आप इस तरीके से मैस कर लेना सारी चीजों को मैस करने के बाद हम यहां पर स्कीयाओ करेंगे MON डोली पनीर भी सारी चीजों के साथ अच्छे से पक चुका है तो हम इसे अच्छे से mix कर लेंगे और पनीर बहुत सौफ्ट है आप इसे हलके हाथों से चलाना नहीं तो आपकी पनीर तूट सकते हैं अब हमें यहां पर पानी आड कर लेंगे ग्रेवी के लिए आप पानी अपने तोड़ा सा गरम मसाला इससे बहुत अच्छा टेस्ट और खुश्बू आता है सब्जी में अब हम इसे फिर से ढखकर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे जब तक कि पानी अच्छे से सूख ना जाए यह हमें जैसी ग्रेवी चाहिए वैसी ग्रेवी रेडी ना हो जाए तो आप एक सर्विंग ट्रे लिया है आप देख सकते हो ना हमारी पनीर की सब्जी कितनी टेस्टी बनी है यह कितनी अच्छी दिख रही है और इसे बहुत अच्छी खुश्बू भी आ रही है इस ग्रेवी वाली पनीर की सब्जी को आप राइस पराठे या पूरी किसी के यह बहुत ही मज़िदार बनी है तो फ्रंट अगर आपको मेरी रेसिपी पशंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें मैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें